हेलो दोस्तों आप सबके एक बार फ्रीश स्वागत है एक नए वीडियो में एक नए खुस खबरी के साथ आप सबके लिए बिहार सरकार ने दिवाली धमा का ला दिया है अगर आप गवर्मेंट जब की त्यारी कर रहे हैं तो आप सबके लिए समझे कि बहुत ही संदार मौक है बिहार सरकार के दुआरा एक बिगयापती जारी की गई है देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पतिकरा हुआ कि बिहार सरकार राजस्वे एवं भूमी सुधार बिभार देखें यहाँ पर भू अभिलेक एवं परिमाप निदेसाले प्रेस बिगयापती बिगयापन संक्या सन अमीन के पदो पर मांदे आधारित सुमीदा के आधार पर नियोजन मतलब कि अमीन के पदो पर वेकिंसी के संदर्व में ये विग्यप्ति आपको जारी की गई है तो आप अगर अमीन बनना चाहते हैं तो समझे कि आपके लिए ये विग्यप्ति है आपके लिए वेकिंसी है टोटल कितनी वेकिंसी है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताएगा है कि 8244 टोटल वेकिंसी है और किस के टेगरी के लिए कितनी वेकिंसी है उसका भी आपको यहाँ पर डीटेल मिल जाएगा, आई आपको समझा देते हैं, बता देते हैं, किस कर्टेगर के लिए, कितने वेकेंसी हैं, अनुसुची जाती के लिए, अनुसुची जाती का मतलब होता है, A.C. वाले जो बच्चे हैं, उनके लिए total 1301 वेकेंसी अनुसुची जन जाती, का मतलब हो गया कि A.C. वाले जो बच्चे हैं, उनके लिए total 75 वेकेंसी हैं, अत्यान्त पिछड़ा वर्ग, का मतलब हो गया कि E.B.C. आपने आपका B.C. में 970 वेकेंसी हैं, और अगर आप पि अनारक्षित वर्ग का मतला होता है दोस्तों कि जो जेनरल कंडिडेट हैं उनके लिए टोटल 3525 वेकेंसी है आर्थिक रूप से मतलब कि एकनॉमिकल जो फिछने हुए हैं उनके लिए जिसको आप EBC बोलते हैं 700 टोटल 22 वेकेंसी है कि लिए दोस्तों 722 वेकेंसी है इस प्रकास से टोटल कितनी वेकेंसी रहने वाली है तो टोटल आपको जो है 8244 वेकेंसी आपको यहाँ पर बोला गया है तो आप यहाँ पर देख लिजी यहाँ पर आपको हम और बताते हैं यहाँ पर पद नाम आपक आरक्षण निती का पालन करते हुए आपको आरक्षण मिलेगा। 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 या फिर पिछरा वर्ग। बीसी से एवं अत्यांत पिछरा वर्ग। मतलब कि आपे ओवीसी से मेल फिमेल हैं तो आपे चालिस वर्ष आपके लिए मेक्सिमम आदेखता हम उम्र रखा गया है। अनुशुची जाती अनुशुची जन जाती के लिए मेक्सिमम मेल फिमेल दोनों के लिए आपका मेक्सिमम एज लिमिट हितना है। 42 वर्ष आप देख सकते हैं आप ठीक है। तो यह है की क्रेक्टिरिया होगी दोस्तों और हम चैन पर किरिया की बात कर लें तो देखें चैन पर किरिया की में यहाँ पर यह बुला गया है। इस वले सेक्शन देखिए आपको चैन परकिरे के बारे में बुला है कि मैट्रिक एबम डिप्लोमा में प्राव्त प्रतिशत प्रतांग के आधार पर मैट्रिक के लिए अधिक्तम आपको 10 अंक का वेटेज मैट्रिक के लिए आपको 10 अंक का वेटेज आपको मिलेगा और डि ये आपके merit base पर होगा। अपने metric में आपका जो नंबर से जो marks से उसी के base पर आपका selection होने वला है। metric में आपका जितना percent है उसका 10% लिया जाएगा। आपके diploma में जितना percent है उसका 90% लिया जाएगा। और तब आपका merit दोनों को जोड़ के अथा merit बनाया जाएगा आपको हम example के रूप में समझा जाते हैं मालने जिए कि कोई candidate ऐसा है जिसका metric में 80% नंबर है और diploma में उसका 70% नंबर है तो metric में 80% है तो 80 का 10% निकालेंगे तो 8 आएगा मतलब कि metric के लिए उसको 8 अंक मिलेगा और diploma में उसका 70% है तो diploma का चुकी 90% लेना है तो 70 का 19 का लेंगे तो 63 आएगा तो metric का 8 हो गया डिपलोमा का 63 हो गया अब दोनों को जोड़ देंगी यहाँ पर दिखें दोस्तों तो 71 आपका क्या आएगा मेगा सुची का अंक आ गया मतलब कि आपका merit के लिए आपका कितना बन रहा है आपका number बन रहा है 71 और इसके आधार पर आपका देखा जाएगा आप जो है merit के लिए eligible है या फिर नहीं है जितने भी application पौड़े हैं उसके आधार पर आपका cut of गुरा बनेगा तो उसके लिए आपका mega सुची ऐसे तियार किया जाएगा merit list आपका ऐसे बनेगा के लिए रहे दोस्तों तो आप जो है आप इसके लिए आवेधन जरूर करें दोस्तों आवेधन करने की जो तीती है 21.10.2022 मतलब कि आज ही स्याज आपके एकिस तारिक है और हो सकता है कि आप वीडियो बाद में देख रहे हो लेकिन हम जी समय वीडियो बना रहे है उस समय एकिस तारिक है और इसका अंतिम डेट है 16.11.2022 तो आप जो है फॉर्म भरने के लिए अगर आप एलिजीबल है तो निश्चित तोर पे आप इस फॉर्म को भरें और आप एक सीट को अपना अपना कबजा करें भाई तो चलिए ये इनफर्मेशन आप सब के लिए था उम्मेद है कि आप समझ पाय होंगे अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवा दीजीए चाके ऐसा जब भी हम वीडियो लेकर आए आप सब के लिए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंशता रहें ठेके तो चलिए फिर आपको मिलते हैं कि नए अपडेट के साथ इजाज़त दीजीए उम्मेद करते हैं कि आपको जो हमने बताया समझाया वह आप अच्छे से समझ पाय होंगे ओके बाए अपना ख्याल रखे मस रहें पढ़ाई करते रहें